परिजए पंसारी साइना की मां को सामान और उसका 248 रुपए का बिल देता है साइना की मां जल्दी से बिल का जोड़ करती हैं और पंसारी को 300 रुपए दे देती हैं पंसारी तुरंद ही उन्हें 52 रुपए वापस कर देता है साइना को आश्चरे होता है कि आखिर बड़े लोग बड़ी संख्याओं का जोड़ वा घटा इतनी जल्दी कैसे कर लेते हैं बच्चो इस अध्याय में आप दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना और घटाना जानेंगे आओ सीखें दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर तता हासिल लगा कर जोड़ना दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर तता रिन लगा कर घटाना एक अंक वाली संख्याओं का जोड़ आओ एक अंक वाली संख्या के जोर से प्रारंब करते हैं पांच जमा साथ पराबर बारा होता है मीता के पास साथ चॉकलेट है वो साथ चॉकलेट और खरीद लेती है अब उसके पास कुल कितनी चॉकलेट्स है साथ जमा साथ बराबर चॉदा जी हाँ मीता के पास अब चॉदा चॉकलेट है माधव के पास आठ शर्ट है उसके चाचा उसे दो शर्ट और दे देते है अब उसके पास कुल कितनी शर्ट है आठ जमा दो बराबर दस जी हाँ, माधव के पास कुल दस शर्ट है दो अंकों वाली संख्याओं का दोबारा समुह बना कर या बिना बनाए उन्हें जोड़ना दस से लेकर 99 तक के बीच की सभी संख्याओं दो अंकों वाली संख्याओं कहलाती है आओ अब दो अंकों वाली संख्याओं को जोडते हैं दो अंकों वाली संख्याओं को जोडने के क्रम में हम पहले एकाई के स्थान वाले अंक को और उसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को जोडते हैं आओ दो अंकों वाली संख्याओं के जोड को ठीक से समझने के लिए संख्या 14 तथा संख्या 23 को जोडते हैं इकाई के अंक वाले स्थान पर 4 तथा 3 अंक हैं 4 जमा 3 बराबर 7 दहाई के अंक वाले स्थान पर 1 तथा 2 अंक हैं एक जमा दो बराबर तीन इसलिए 14 जमा तेईस बराबर है 37 के हम दो अंकों वाली संख्याओं को दो बारा समुह बना कर भी जोड़ सकते हैं आओ देखें कैसे 16 जमा बाईस कितने होते हैं जी हाँ 16 को 10 जमा चै भी लिखा जा सकता है 22 को 20 जमा दो भी लिखा जा सकता है अता 6 जमा दो बराबर 8 है 10 जमा 20 बराबर 30 है और 30 जमा 8 बराबर 38 है इस प्रकार 16 जमा 22 बराबर 38 हुआ हासिल लगा कर दो अंकों वाली संख्याओं का जोड़ दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ने की दूसरी विधी हासिल विधी है आओ इसे एक उधारण की सहायता से समझते हैं 29 जमा 44 कितने होते हैं इकाई के अंक वाले स्थान पर 9 तथा 4 अंक हैं 9 जमा 4 बराबर 13 हैं इकाई के स्थान पर 3 अंक लिखते हैं और एक अंक को दहाई के स्थान पर ले जाते हैं दहाई के स्थान के लिए कुलंक एक दो तथा 4 हैं अता एक जमा 2 जमा 4 बराबर 7 है इस प्रकार 29 जमा 44 बराबर 73 हुआ तीन अंकों वाली संख्याओं का जोड़ 100 से 999 तक की संख्याएं तीन अंक वाली संख्याएं कहलाती हैं दो तीन अंक वाली संख्याओं को जोडने के क्रम में हम पहले इकाई के स्थान वाले अंक को जोडते हैं उसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को और अंत में सैकड़े के स्थान वाले अंक को जोडते हैं आओ तीन अंक वाली संख्याओं के जोड को ठीक से समझने के लिए हम संख्या 143 वा 254 को जोडते हैं इकाई के स्थान पर तीन तथा चार अंक हैं तीन जमाचार बराबर साथ होता है दहाई के स्थान पर चार तथा पांच अंग है चार जमा पांच बराबर नौ होता है सैकड़े के स्थान पर एक तथा दो अंग है एक जमा दो बराबर तीन होता है इस प्रकार 143 जमा 254 बराबर 397 है हाओ हासिल की सहयता से दो तीन अंगो वाली संख्याओं को जोड़ना सीखते है 423 जमा 287 कितने होते है एक आई के स्थान पर तीन तथा साथ अंग है तीन जमा साथ बराबर 10 होता है एक आई के स्थान पर शूने लिखते है और एक अंग को दहाई के स्थान पर ले जाते है दहाई के स्थान पर एक दो तथा आठ अंग है एक जमा दो जमा आठ बराबर 11 प्राप्त होता है दहाई के स्थान पर एक लिखते हैं और एक अंग को सहकड़े के स्थान पर ले जाते हैं सहकड़े के स्थान पर एक चार तथा दो अंग हैं एक जमा चार जमा दो बराबर साथ होता है इस प्रकार चार सो तेईस जमा दो सो सकतासी बराबर साथ सो तस है एक अंग वाली संख्याओं को घटाना आओ अब घटाने की ओर बढ़ते हैं हम एक अंग वाली संख्याओं के घटाने से प्रारंब करते हैं रजद भूगा है, उसकी माँ उसे चार चपातियां देती है, वो तीन खा लेता है, अब कुल कितनी चपातियां बच्टी है? आईए देखें, तीन को चार से खटा करने पर एक प्राप्त होता है, अताहा रजद के पास एक चपाति बच्टी है, प्रिया की माँ उसके लिए गनित की बारा नोट बुक लाई, उन में से वो साथ प्रयोग कर चुकी है, अब कुल कितनी नोट बुक और बची है? आईए देखें, साथ को बारा से खटा करने पर पाँच पराप्त होता है, अताहा प्रिया के पास पाँच नोट बुक बच्ती हैं, दो अंकों वाली संख्याओं का दोबारा समुह बना कर या बिना बनाए उन्हें खटाना. आओ, अब हम दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना सीखते हैं 25 घटा 12 कितने होते हैं पहले हम एकाई के स्थान वाले अंक को घटाते हैं आईए देखें, दो को पाँच से घटा करने पर तीन प्राप्त होता है इसके बाद दहाई के स्थान वाले अंग को घटाते हैं एक को दूसे घटा करने पर एक प्राप्त होता है इस प्रकार से 25 घटा 12 बराबर 13 प्राप्त होगा 34 घटा 9 कितने होते हैं? संख्या 34 में 3 दहाई वा 4 इकाई है और हम इसमें से 9 इकाई घटाना चाहते हैं क्योंकि 4 इकाई में से 9 इकाई नहीं घटाई जा सकती है इसलिए हम एक दहाई को 10 इकाई में परिवर्तित कर देते हैं अब हमारे पास 2 दहाई तथा 14 इकाई हैं हम 14 इकाई से 9 इकाई घटा सकते हैं अताहा अब हमारे पास पांच इकाई और दो दहाई शेश बचते हैं। इस तरह से 34 घटा 9, 25 प्राप्त होता है। 54 घटा 18 कितने होते हैं। चलिए देखते हैं, संख्या 54 में से 5 दहाई और 4 इकाई हैं। हम 8 इकाई घटाना चाहते हैं। हम एक दहाई को 10 इकाई में परिवर्तित कर लेते हैं। अब हमारे पास 14 इकाई और 4 दहाई हैं। हम 14 इकाई में से 8 इकाई घटाते हैं। हमारे पास 6 इकाई बशती हैं। अब हम 4 दहाई में से 1 दहाई हटाते हैं। तो हमारे पास 3 दहाई बशती हैं। इस परकार 54 घटा 18 बराबर 36 प्राप्त होता है। रिन दे कर और बिना दिये दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना। आओ, अब हम रिन की सहायता से दो अंकों वाली संख्याओं को घटाते हैं। 65 घटा 27 कितने होते हैं? क्यूंकि 5 अंक साथ से कम है। इसलिए दहाई के स्थान वाली संख्या से एक अंक रिन लेते हैं, जिससे अंक 5 अब 15 बन जाता है, जो की 7 से बड़ा है। अतहा 15 घटा 7 बराबर 8 प्राप्त होता है। क्यूंकि दहाई के स्थान का 6 अंक, इकाई के स्थान के 5 अंक को एक रिन देता है। इसलिए अब वो 5 हो जाता है। 5 घटा 2 बराबर 3 प्राप्त होता है। अतहा 65 घटा 27 बराबर 38 प्राप्त होता है। अनुच की मा ने उसे पचास रुपए दिये। उसने क्रिसमस के उस सव पर चटीस रुपए खर्च कर दिये। अब उसके पास कितने रुपए बजे हैं। उत्तर पाने के लिए हम पचास में से चटीस घटाते हैं। शुनने अंक छै से छोटा है। वो पांच अंक से एक रिन लेता है और दस हो जाता है। दस घटा चै पराबर चार प्राप्त होता है। पांच अंक एक अंक रिन देकर चार हो जाता है। अताह चार घटा तीन बराबर एक प्राप्त होगा। अर्थाथ 50 घटा 36 बरापर 14 प्राप्त होता है। अनुच के पास अब 14 रुपे 6 बजे हैं। रुन दे कर और बिना दिये तीन अंकों वाली संख्याओं को घटाना। आओ अब तीन अंक वाली संख्याओं को घटाते हैं। 364 घटा 241 कितने होते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले 4 में से 1 घटाते हैं। जिससे 3 प्राप्त होता है। फिर 6 में से 4 घटाने पर 2 और फिर 3 में से 2 घटाने पर 1 प्राप्त होता है। अता 364 में से 241 घटाने पर हमें 123 प्राप्त होता है। साथ सो चववन घटा दो सो सत्ताईस कितने होते हैं। चलिए देखते हैं, चार अंक पांच से रिन लेकर चौदा हो जाता है। अधा चौदा में से साथ घटाने पर साथ मिलता है। अब पांच अंक एक अंक रिन देकर चार हो जाता है। अता चार घटा दो पराबर दो प्राब्द होगा। और साथ में से दो घटाने पर पांच प्राब्द होता है। इसलिए साथ सो चववन में से दो सो सत्ताईस घटाने पर हमें पांच सो सत्ताईस प्राब्द होगा। और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर तथा हासिल की सहायता से जोड़ सकते हैं।